हेलो दोस्तों, आप सब जानते ही होंगे कि आज कल की भाध दोड़ के जिंदगी और गलत फान पान और रहन सहन के कारण विवाहित पुर्षों में यौन शम्ता में कमी आ जाती है जिसके कारण वैवाहित जीवन का आनंद ले पाना कठीन हो जाता है इस कठीनाई को दूर करने के लिए ज्यादा तर व्यक्ति अप्राक्रितिक आउशदियों का सेवन करने लगते हैं ये आउशदियां बाजार में कई नामों से मिलती है इन सभी आउशदियों में सिल्लेना फिलसाइट्रे नाम की साल्प होता है जो की काफी नुकसान दे होता इनको खाने से सिरदर्द, चक्कर आना, दिष्टी में कमी आना, गर्मी लगना, जी मिचलाना, सीने में दर्द, सांस फूलना, किटनी के समस्या और तो और इस औशदियों को लंबे समय तक खाते रहने से इसकी लत्वी पढ़ने का ख़दरा बन जाता है आज के इस वीडि को आखरी तक पूरा जरूर देखेगा, यह नुस्खा बहुत ही आसान है और बहुत ही सस्ता है और आम और शदियों से ज़्यादा असरकारक होता है, तो आईए जानते हैं इस चमतकारी नुस्खे के बारे में, इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको कुछ चीजों की जान लेते हैं, सबसे पहले पान के पत्ते पर शहत का लेप लगाएं, उसके बाद इसमें आदा चम्मच मिश्री, आदा चम्मच कलोजी, वह छोटा अद्रप कूच कर डाल दें, फिर इसे पान के जैसा लपेट लें और संभोग से 45 मिनट पहले खाएं, इसे अच्छे से वह इसे पूरा खा लें, इसे खाने से संभोग शक्ति कई गुना बढ़ जाती है, किसी भी प्रकार की शारीरी खानी भी नहीं होती है, याद रहे, यह अनुस्खा केवल जरूरत के अनुसार ही इस्तिमाल करें, यदि आपको सेक्स सम्मंदित किसी भी प्रकार की समस्या है और काफी समय से है, तो इसका समुचित उपचार कराएं, किसी भी प्रकार की सेक्स समस्या का आयूरवेदी और शदियों द्वारा इलाज कराने के लिए स्क्रीन पर नीचे दिये करें नमबरों पर संपर्ख कर सकते हैं, और हाँ, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग तो लाइक करें, शेयर करें, और दोस्तों सब्सक्राइब करना ना भूलें